Hi friends, welcome back to my channel V beauty art and idea channel में स्वागत है। फ्रेंड्स, आपके पास भी कुछ इस तरह से क्लाथ्स होंगे, इस तरह से क्रास में, या तो फिर आप ड्रेस सीने के बाद हाफ मीटर या एक मीटर बच गया होएगा। ये साड़ी का पल्लू मैं कट करके ले ली हूँ, इसे साइड में कर लेते हैं। ये साड़ी का border मैंने कट करके ले ली हूँ पूरा, और मैंने यहाँ पे हाफ इंच एक्स्ट्रा रखते हुए कट करके ली हूँ। ये साड़ी में पूरा कलर लग गया था, इसे मैं पहन नहीं पा रही थी, तो मैंने सोची इस border को यूज़ करते हुए क्यों ना curtain बनाएं। तो इसे हम स्ट्रेट कट कर लेंगे इस तरह से। इस तरह के कर्टन्स आजकल मार्केट में बहुत ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। फ्रेंड्स, जब आप इस डिज़ाइन को बनाएंगे तो जितना हो सके उतना स्ट्रेट पट्टी ही यूज़ करना। स्ट्रेट पट्टी यूज़ करने से आपका डिज़ाइन बहुत खूबसूरत बनेगा। मैं तो ये बचे हुए क्लास से एडजस्ट करते हुए सी के आपको दिखा रही हूँ। इसमें से भी मैं स्ट्रेट पट्टी कट करके निकालूंगी। तो यहाँ से टू एंड हाफ इंचेस आ रहा है, तो ये यहाँ से मैं टिक लगा लूँगी इस तरह से सभी जगह पे, और इसे स्ट्रेट कट कर लेंगे। मेरे पास क्लाथ बहुत कम है, तो मैं ज़रूरत पड़ेगा तो ये जो क्रॉस पट्टी निकल रही है उसे भी यूज़ करूँगी। तो मैं इसी तरह से सभी पट्टियाँ कट कर लेती हूँ। तो मैंने सभी पट्टियाँ कट कर ली हूँ इस तरह से। ये सारे पट्टियाँ टू एंड हाफ इंचेस है, आप देख सकते हो। इन सारे पट्टियों को हमें एक दूसरे से इस तरह से जॉइंट कर लेना है। इस border को इस तरह से रख के इस क्लाथ को भी इस तरह से रख लेंगे। इसकी सीधी साइड सीधी साइड रखेंगे दोनों की, और यहाँ से हम इसे स्टिच करके ले लेंगे। तो मैं सारे border में इसे स्टिच करके ले लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो मैंने स्टिच करके ले ली हूँ इस तरह से। ये वही पट्टियाँ हैं, मैंने जॉइंट करके ली हूँ, आप देख सकते हो। इस तरह से स्टिच करने के बाद आप हाथ से इस तरह से प्रेस करके ले सकते हो, या तो फिर आयरन करके ले सकते हो। यहाँ पे मैंने टू इंचेस लिए सो है, क्योंकि मेरे पास प्लेन क्लाथ कम है, इसलिए मैंने टू इंचेस छोड़ते हुए आगे से स्टिच करके ली हूँ। अब इस कॉर्नर से हमें स्केल को इस तरह से क्रॉस में रखना है और यहाँ पे हम एक लाइन बना लेंगे। पेन से थोड़ा डार्क कर देती हूँ और हम इसे कट करके ले लेंगे।
यहाँ पे हम टू एंड हाफ इंचेस पे टिक लगा लेंगे। यहाँ बीच में भी हम टू एंड हाफ इंचेस पे टिक लगा लेंगे। यहाँ पे भी हम टू एंड हाफ इंचेस पे टिक लगा लेंगे और स्केल लेके हम इस तरह से क्रॉस लाइन बना लेंगे और सीज़र की हेल्प से हम इसे कट कर देंगे। आप इस तरह से कट करके स्टिच नहीं करना चाहते हो तो मैं वीडियो के एंड में कोड दे दी हूँ। अब वो कोड से Meesho में उस कोड को डाल के curtain परचेस कर सकते हो। इसी तरह से हमें सभी को कट करके लेना है तो मैं सभी कट करके ले लूँगी, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो मैंने सभी को कट करके ले ली हूँ। अब यहाँ पे हमें इन्हें इस तरह से अच्छे से सेट कर लेना है। Border ऊपर आएगा, उसके बाद में फिर प्लेन आएगा। फिर से हमें Border ऊपर की साइड और प्लेन नीचे की साइड में इस तरह से हमें सेट कर लेना है। जब हम इसे स्टिच करते हैं इस तरह से रख के तो इन दोनों आमे सामने आए जैसे रख के जो जॉइंट करे सो है ना, ये दोनों आमे सामने आए जैसे रख के हमें एडजस्ट करते हुए स्टिच करना है। तो मैं स्टिच करके ले लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे मैं इसे स्टिच करके और आयरन करके ली हूँ। आयरन करने से आपको स्टिच करने में बहुत आसान हो जाएगा। इसकी लंबाई मैंने अपने हिसाब से रखी हूँ, आप अपने हिसाब से भी लंबाई रख सकते हो। ये जो पल्लू है तो इसमें मुझे इसके इसके जैसा ही एक और एक सिल्वर कलर का border है, इसे साइड में कर लेते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ अभी। यहाँ पे इस तरह से ये सिल्वर कलर का border था, मैंने इसे कट करके ले ली हूँ और इस पल्लू में और भी border है, मैं उसे भी कट करके ले लूँगी क्योंकि मुझे लंबाई में कपड़ा कम पड़ रहा है इसलिए। तो सेम हमें इसी तरह से इसे स्टिच करके लेना है। इस प्लेन कपड़े को हम लंबी पट्टियाँ कट करेंगे, फिर इसे अटैच करके टू एंड हाफ इंचेस में कट करके फिर से हम स्टिच कर लेंगे। तो मैं इसे स्टिच कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे मैंने पल्लों को बिछा ली हूँ और इन पट्टियों को भी स्टिच करके ले ली हूँ सभी पट्टियाँ, और इन पट्टियों को भी हम इस तरह से सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पट्टियाँ सेट कर ली हूँ। अब इस पल्लू के बराबर में हम स्केल रखेंगे और एक लाइन बना लेंगे और इसे कट कर लेंगे। अब यहाँ पे मैं कैमरा घुमा देती हूँ थोड़ा। दूसरी साइड में भी हमें सेम ऐसे ही करना है। यहाँ पे स्केल रख के लाइन बना लेंगे और इसे कट कर लेंगे।
जब हम इन पट्टियों को स्टिच करते हैं, मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। इस तरह से एक्स्ट्रा क्लाथ निकल के आता है। आप चाहे तो इसे कट कर सकते हो, बट मैं इसे कट नहीं करूँगी क्योंकि इसमें से बहुत सारा धागा निकल रहा है। ये क्लाथ धागा ज़्यादा निकल रहा है, कट करने से ज़्यादा धागा निकल जाएगा, तो मैं इसे ऐसे ही रख दूँगी। इसे हम उल्टा कर लेंगे और यहाँ पे हम स्केल ले लेंगे। हाफ इंच जितना छोड़ते हुए यहाँ पे हम एक लाइन बना लेंगे। इसी तरह से हमें सभी पट्टियों में बना लेना है। इन दोनों को इस तरह से आमे सामे रखते हुए plain to plain, border to border आए जैसा हमें स्टिच कर लेना होता है। जब आप इसे स्टिच करते हो, इन दोनों को इस तरह से अच्छे से सेट कर लेना है। यहाँ पे जो लाइन बनाई थी मैंने, उस लाइन पे हमें इस तरह से स्टिच कर लेना होता है। यहाँ पे मैं कुछ इस तरह से पिन लगा के आपको दिखाती हूँ। मैं उसी लाइन के ऊपर ही इसे लगा रही हूँ। जब हम इसे स्टिच कर लेंगे तो ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा। जब आप इसे स्टिच करते हो फ्रेंड्स, ये जो प्लेन क्लाथ है आप इसे थोड़ा खींच के एडजस्ट करते हुए स्टिच कर सकते हो। और ये इस तरह से प्लेन टू प्लेन। अब ये जो border है, ये border में आपको खिंचाव नहीं मिलेगा, देख सकते हो। आपको इस प्लेन क्लाथ में ही खिंचाव मिलेगा। तो इस तरह से आप आमे सामने आए जैसा सेट करते हुए इसे स्टिच कर लेना है। तो मैं इसे स्टिच करके ले लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो मैंने यहाँ पे स्टिच करके ले ली हूँ, इसे अच्छे से बिछा लेती हूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो, ये जो सिल्वर कलर का जो border है, मैं यहाँ पे इसे सेट करी हूँ इस तरह से। और ये जो डिज़ाइन है ये अच्छा था, अच्छा दिख रहा था मुझे, तो मैं इस डिज़ाइन को ऐसे ही रख दी हूँ और बाकी का इस तरह से इसे सेट करते हुए सीली हूँ। ये जो एक्स्ट्रा क्लाथ है मैं इसे पीछे की साइड ही मोड़ के स्टिच कर ली हूँ। ये बैक साइड में कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अब यहाँ पे मैं इसे अच्छे से सेट कर लेती हूँ, चुन्नी को भी और इसे भी।
इन दोनों की सीधी साइड अंदर की साइड है और यहाँ पे साइड में आप देख सकते हो ये चुन्नी एक्स्ट्रा है, तो मैं इसे कट करके ले लूँगी। यहाँ पे मैंने कट करके ले ली हूँ और जो एक्स्ट्रा चुन्नी यहाँ पे साइड में थी वो यहाँ पे लंबाई में कम पड़ रही है, तो यहाँ पे मैं इसे अटैच कर लूँगी इस तरह से। और इस तरह से अटैच करने के बाद दोनों साइड और नीचे की साइड भी स्टिच करके लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो मैंने यहाँ पे स्टिच करके ले ली हूँ और इस कॉर्नर पे हम थोड़ा सा कट लगा लेंगे ताकि कॉर्नर्स अच्छे से निकले। कॉर्नर को सीधा करने के लिए आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, इस तरह से पेन भी यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं जो border हमने अटैच किया था तो ऊपर की साइड से भी मैं इसे स्टिच करके ले लूँगी। ऐसे स्टिच करने से फ्रेंड्स जो हमने पीछे की साइड में जो अटैच किया था ये नहीं दिखाई देगा और अच्छा भी दिखेगा। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे स्टिच करके ले ली हूँ और ये इस तरह से पट्टी भी बना ली हूँ। और सिंपल इस तरह से सी के हमें पिन लगा लेना है और यहाँ पे हम पिन इस तरह से लगा के इसे सीधा कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस तरह से curtain नहीं सीना चाहते हो, रेडीमेड curtain खरीदना चाहते हो तो Meesho ऐप की लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दी हूँ। अगर मेरे रिफ़र आईडी से आप Meesho ऐप डाउनलोड करते हैं तो थर्टी परसेंट आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। इस तरह के कर्टन्स अभी ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। तो फ्रेंड, इस तरह से हम इसे अच्छे से सेट कर लेंगे और जो सी एस ओ है वो हमने बीच में आए जैसा इस तरह से एडजस्ट कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने और भी पट्टी बना ली हूँ, वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो इस तरह से मैं सभी तैयार करके ले ली हूँ। अब यहाँ पे हमें इसे ऊपर की साइड से अंदर की साइड में इस तरह से अच्छे से फोल्ड करना है और नीचे वाला भी हम अंदर की साइड फोल्ड करना है और इस पट्टी को ऑफ में फोल्ड करेंगे इस तरह से। इस तरह से हम इसे रख के स्टिच कर लेंगे। ऑफ में फोल्ड करेंगे, फिर से रखेंगे, फिर से स्टिच कर लेंगे। इसी तरह से हमें सारे पट्टियों को सेट कर लेना है। इसके बीच की जो दूरी है वो रखेंगे हम छः इंच इस तरह से। छः या फिर पाँच भी रख सकते हो आप। तो मैं स्टिच करके ले लेती हूँ। तो मैंने स्टिच करके ले ली हूँ।
अगर आप रेडीमेड curtain ख़रीदना चाहते हैं, मैं वीडियो के लास्ट में आपको उसका कोड भी दे दी हूँ, आप वहाँ से Meesho ऐप में डाल के परचेस कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकॉन क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर देना फ्रेंड्स। इससे जो भी नई वीडियो मैं अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। फिर नई वीडियो के साथ फिर जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।